दोस्तों, आप लोगों के द्वारा पूछे जाने वाले सवालों में से एक प्रमुख सवाल ये भी रहता था कि 164 के बयान के बाद क्या होता है, 164 का बयान होता क्या है। लोगों को 164 के बारे में डिटेल जानकारी ना होने पर उनका कई बार नुकसान हो जाता है, वो कई बार जेल चले जाते हैं, कई बार उनकी गिरफ्तारी हो जाती है और कई बार तो पूरा मुकदमा ही खराब हो जाता है। तो दोस्तों आइए आज के इस वीडियो में हम यही समझते हैं कि 164 का बयान क्या होता है। दोस्तों, जब किसी महिला के विरुद्ध कोई अपराध होता है तब वह जब थाने में शिकायत करती है, जो उसके साथ घटना हुई है उसकी जब वो शिकायत करेगी तो पहले प्रथम सूचना रिपोर्ट दर्ज होगी। इसके बाद में 161 सीआरपीसी के तहत थाने में उसका बयान लिया जाता है, जो कि विवेचना का ही एक पार्ट होता है। यानी उससे पूछा जाता है कि आपके साथ क्या-क्या घटना हुई है, इस बयान में बिल्कुल स्पष्ट रूप से आप बताइए। इसके बाद में दोस्तों कई बार 161 के बयान में क्या होता था कि पुलिस वाले 161 का बयान ले रहे होते थे, लेकिन वो सब पुलिस के हाथ में होता था, थाने में बयान होता था। अब पुलिस वाले उस बयान को तोड़ मरोड़ कर भी पेश कर देते थे, जिससे कि पूरा मुकदमा ही खराब हो जाता था। इस स्थिति में जब महिला के विरुद्ध कोई भी अपराध कारित होता है तब उसका बयान 161 में तो एक लिया ही जाता है, साथ ही ये भी कहा गया है एक सौ चौंसठ सीआरपीसी में कि उस महिला का बयान मजिस्ट्रेट के समक्ष भी होगा। मजिस्ट्रेट यानी कि आपके जज साहब, उन अगर पुलिस के सामने 161 का बयान होगा, दूसरा बयान कहाँ होगा, 164 का मजिस्ट्रेट के सामने। अब यहाँ इस स्थिति जब आती है तो पुलिस वाले भी 161 के बयान को तोड़ मरोड़ कर पेश नहीं कर पाते हैं। उसकी स्थिति ये होती है क्योंकि वो जानते हैं कि अगर यहाँ बयान में हम कुछ गलत कर देंगे तो अभी तो तुरंत लेके जाना है मजिस्ट्रेट साहिबा के पास या मजिस्ट्रेट साहब के पास, जहाँ ये महिला अपना बयान देगी, और फिर हमारा तो बयान झूठा हो जाएगा, मुझे तो डांट पड़ेगी कि तुमने कैसे तोड़ा मरोड़ा, ये तो यहाँ कह रही है, इसे थाने में भी कहा होगा। अब वो महिला का क्या होता है कि जाकर मजिस्ट्रेट के समक्ष में वो 164 का बयान देती है, बताती है पूरी घटना क्या-क्या उसके साथ हुई है। इसके बाद में उस बयान को सील बंद करके आईओ को दे दिया जाता है। अब वो बयान आपको नहीं मिलेगा कि आप 164 का देख लें कि क्या बयान किया, वो आईओ अपनी सीडी में संलग्न करेगा जो विवेचना कर रहा है। इसके बाद में विवेचना के पश्चात जब वो चार्जशीट न्यायालय में प्रस्तुत करेगा तब आप वो बयान देख सकते हैं। अब दोस्तों कई स्थितियों में होता यह है कि लोगों के विरुद्ध मुकदमा पंजीकृत होता है। जैसे कोई भी लड़का किसी लड़की को लेकर भाग गया और वहां शादी करने का प्लान बना रहा है, यहाँ घर वालों ने क्या किया, तीन सौ तिरसठ छियासठ में मुकदमा पंजीकृत करवा दिया कि हमारी लड़की का वो अपहरण करके लेकर चला गया। अब वहाँ लोग क्या देखते हैं, इंटरनेट पे देखते हैं कि इसमें तीन सौ तिरसठ में तो गिरफ्तारी है ही नहीं है, इसमें तो सात साल से कम की सज़ा है, इसमें कोई दिक्कत ही हमें नहीं होने वाली है, और अब क्या करेंगे, मेरा पुलिस वाले अगर लिखे हैं तो लिखे रह जाए। इसमें पुलिस वाले क्या करते हैं, तीन चार दिन अगर लड़का बाहर भी है या लड़का घर पर है, लड़का उनके संपर्क में है या नहीं है, अगर लड़का उनके संपर्क में भी रहता है तब भी वो लोग करते क्या है कि एक के बयान का इंतजार करते हैं। क्योंकि अगर महिला एक सौ इकसठ में महिला ने कह भी दिया है कि हाँ इन्होंने हमारे साथ बलात्कार भी किया है, तब भी वो आगे प्रक्रिया नहीं बढ़ाते हैं, क्योंकि वो ये रहता है कि अगर मजिस्ट्रेट के सामने जाकर इसने कह दिया कि मेरे साथ कुछ नहीं हुआ तो मुझे केस बंद करना पड़े, वो गिरफ्तारी भी नहीं करते। करते क्या है, महिला को ले जाकर दो एक दिन में मजिस्ट्रेट के समक्ष प्रस्तुत करते हैं, एक सौ चौंसठ का बयान करवाते हैं। इसके बाद में जब उस एक सौ चौंसठ के बयान से स्पष्ट हो जाता है कि ये व्यक्ति मुझे भगा कर लेकर गया, मेरा बलात्कार भी किया, तुरंत आपको उठा लेते हैं। अब आपकी छोटी धारा में मुकदमा लिखा, लेकिन एक सौ चौंसठ का प्रभाव ये हुआ, तुरंत आपकी गिरफ्तारी कर लेंगे, धारा तरमीम कर देंगे। कहने का मतलब ये है कि आपके जो केस लिखा गया है उसमें कौन सी धारा बढ़ेगी, कौन सी धारा घटेगी, इसका पूरा जिम्मा एक सौ चौंसठ के बयान का होता है। एक सौ चौंसठ के बयान में वो महिला जो जो आरोप आपके विरुद्ध लगा रही है उसी आरोप में आपके विरुद्ध चार्जशीट आने वाली है। अब चूंकि पुलिस बहुत ज़्यादा जांच नहीं करती, वैसे कोई बाध्य नहीं है कि जो एक सौ चौंसठ में उसने कह दिया उसी में लगा दो, लेकिन सारे आईओ क्या करते हैं, एक सौ चौंसठ के खिलाफ जाने से डरते हैं, चूंकि वो जानते हैं कि अगर हम एक सौ चौंसठ के खिलाफ जाएंगे तो न्यायालय में प्रोटेस्ट हो सकता है, क्योंकि न्यायालय के सामने ये बयान देकर महिला आई है। तो एक सौ चौंसठ की इतनी इंपॉर्टेंस होती है कि वो आपको किसी केस से बचा भी सकती है और आपको किसी केस में फंसा भी सकती है, आपके ऊपर धाराएं बढ़वा भी सकती है, धाराएं घटवा भी सकती हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को क्लियर हो गया होगा एक सौ चौंसठ के बयान के बारे में। तो आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली प्रॉब्लम सॉल्विंग वीडियो में। तब तक आप सभी लोग अपने स्वास्थ्य का ख्याल रखिए, कानून की जानकारी, अपने अधिकारों की जानकारी इस चैनल के माध्यम से लेते रहिए, मामलों से बच के रहिए। I love you all, जय हिंद।